मेरे साथ जुड़े रहोगे तो हमेशा प्रॉफिट में रहोगे, क्योंकि हमारी जो टीम बनती है ना वो प्योर लॉजिकल वे की टीम बनती है, और प्योर लॉजिकल वे की टीम का मतलब होता है कि आप most of the time profit में रहोगे। कल दो मैच खेले गए और दोनों मैचेस में मैंने आपको वन साइडेड विन करवाया है। बहुत ही शानदार टीम थी। और अगर मैं अपनी बात करता हूं तो मैंने खुद ने उसी टीम से जो आप लोगों को दी थी 50 लाख से भी ज्यादा का अमाउंट जीता है। 50 लाख रुपए मुझे नहीं लगता है कोई छोटा बड़ा अमाउंट है, बड़ा तो है छोटा नहीं है। अब आप बोलोगे कि भाई अगर आपने 50 लाख रुपए जीते हैं तो आपके पास प्रूफ क्या है, क्योंकि बिना प्रूफ के कोई मानता क्या है। तो प्रूफ तो मैं आपको 100% दिखाऊंगा कि मैंने जीता है या मैं ऐसे ही फेंक रहा हूँ। प्रूफ तो मैं 100% दिखाऊंगा, वो अभी आप देखते रहो और लाइव दिखाऊंगा, ठीक है। उसके अलावा ये जो मैच है जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो, राजस्थान और एमआई का मैच, काफ़ी तगड़ा मैच है। और ये ऐसा मैच है जिसमें जो लोग तुक्के पे टीम बनाएंगे वो 100% इस मैच को हारेंगे, क्योंकि इस मैच में ना कोई कैप्टन फिक्स है ना कोई वाइस कैप्टन फिक्स है। इस मैच में कैप्टनसी के भी 7 ऑप्शंस हैं, तीनों विकेट कीपर सैमसन, ईशान किशन और जोस बटलर। बैटिंग में जाओगे रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा को तो चलो हटा दो एक बार के लिए, ये दो तो लोग ही, जायसवाल और रोहित शर्मा। फिर रियान पराग जिस तरीके की फॉर्म में वो ले लो, बुमराह को ले लो, 7 तो बेस्ट ऑप्शन है, बाकी तो और भी है, हार्दिक हो गया, तिलक हो गया, लेकिन मैं उनको इंक्लूड ही नहीं कर रहा हूँ। तो किसको तो बनाना है, कौन आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड होगा और क्या आपको टीम बनानी है, वीडियो के अंदर सारी चीजें बताऊंगा, ध्यान से देखना। अगर सच में इस मैच में भी आपको प्रॉफिट अर्न करना है और मेरा ट्रम्प कार्ड कौन है वो भी मैं इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूं, तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ध्यान से देखना। अब मैं आपको दिखाता हूं सबसे पहले मेरी जो फर्स्ट मैच हुआ था गुजरात और एसआरएच का, आपको बताऊंगा कल दो मैच थे, एक गुजरात और एसआरएच का और दूसरा दिल्ली और चेन्नई का। तो गुजरात और एसआरएच का जो मैच था उसके अंदर मैंने विन किए थे 26 लाख रुपए, उसी टीम से जो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे दी थी। और ये इसका प्रूफ, और ये तो क्या है मैच फिनिश हो चुका था इसलिए आपको यहाँ पे प्रूफ दिखा रहा हूँ। अब भी जस्ट एक मैच फिनिश हुआ है, मैं मैच ही देख रहा था, धोनी की बैटिंग आ गई थी इसलिए मैच देख रहा था, वरना मैच ही नहीं देखता मैं। और क्या ही मतलब बेहतरीन इनिंग खेली, मजा आ गया। मतलब मेरा मैच देखना एक वर्थ ही रहता है ना कि हाँ भाई आ, काम हो गया, वो वाली चीज़ हुई। तो बहुत अच्छी बैटिंग की इसलिए, वरना ये वीडियो पहले ही बना लेता मैं। तो देखिए ये 26 लाख की विनिंग, अब 20 लाख, क्योंकि 24 लाख और बचे ना, 50 लाख में से 26 हटा दोगे 24 बचे, तो वो भी मैं अभी आपको लाइव दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये मेनली ये ये उसी टीम से विनिंग है जो मैं आपको टेलीग्राम पे दिया था। तो जो लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना। अब अगर मैं बात करता हूँ टेलीग्राम की, देखिए मैंने आप सबसे रिजल्ट भी मंगवाया था कि कौन कितना जीता है, मुझे बताना जरूर। सब ने जम के प्रॉफिट अर्न किया है, उसके लिए आपको मैं पहले कॉन्ग्रेचुलेशन बोल चुका हूं। देखिए मैंने आप लोगों को अभी सेकंड मैच की ये वाली टीम दी थी, और यही नहीं, स्मॉल लीग तो बात की बात है, स्मॉल लीग तो चलो मैंने अल्ट्रा क्लीन स्वीप आपको करवाई ही करवाई। आप मेरा कैप्टन देखो, David Warner captain, vice captain Pathirana, पूरी दुनिया का कैप्टन पता है कौन था? रचिन रविंद्रा और ऋतुराज गायकवाड़।
अगर आपने देखा हो मोस्ट ऑफ द यूजर्स जो कैप्टन लेके आए थे ना, वो इन दोनों को लेके आए थे और इन दोनों का बिल्कुल ख़त्म काम रहा था कल वाले मैच में। पाथिराना ने शानदार बॉलिंग की, विकेट निकाले। तो वन साइडेड मैंने आपको ये जितवाया इस, और ये मेरा ट्रम्प कार्ड था अजिंक्य रहाणे, जिन्होंने वीडियो को देखा था उनको पता ही था। देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, आप ये जो राजस्थान और मुंबई वाला मैच की वीडियो देख रहे हो ना, ये पूरा देखना, क्योंकि मेरा काम ये है कि मैं टेलीग्राम पे आपको जैसे 10 प्लेयर की टीम दी, एक प्लेयर नहीं देता हूँ, क्योंकि मेरा इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा हाई होता है। इतना हाई होता है कि आप जिनको भी फॉलो करते हो ना, मेरे से ज़्यादा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता है। तो जो मेरी वीडियो को देखते हैं ना, उन्हीं को पता रहता है कि मेरा कैप्टन कौन होता है, मेरा वाइस कैप्टन कौन होता है, मेरा ट्रम्प कार्ड कौन होता है। यहाँ पे मैंने 10 प्लेयर की टीम थी, 11वां प्लेयर नहीं दिया, लेकिन जो वीडियो देखते हैं उनको पता है मेरा 11वां प्लेयर कौन था। तो अजिंक्य रहाणे मेरा 11वां प्लेयर था, जो मैंने आपको दिया भी था, और अजिंक्य रहाणे ने अपना काम भी किया था। ठीक है, तो मैं आपको देखिए एक ही चीज बोलूंगा, जो भी ऐसे बंदे हैं जो राजस्थान और मुंबई वाले मैच में अच्छा प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, तो वो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। और यही नहीं, मैं आपको एक चीज और बताऊं, इस वीडियो में ना आप सबके लिए दस हजार का फ्री गिव अवे रहने वाला है, और ये ऐसा गिव अवे है जो आपको 100% मिलेगा और 100 लोगों को मिलेगा। लेकिन इसके लिए आपको करना क्या होगा वो मैं आगे बताऊंगा। हाँ, बस जो गिव अवे की बड़ी कंडीशन है वो ये कि गिव अवे उन लोगों के लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर्स और जो इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो ये दो काम तो आपको करने ही करने हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। ठीक है, बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज की, और वो ये कि देखिए अगर आपने अभी तक भी, मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, एक एप्लीकेशन है लीग 11 एप्लीकेशन, ठीक है, चलो उसके बारे में तो मैं आप, आप, आपको आगे भी बता, चलो यहीं क्लियर कर लेता हूँ, फिर आगे सारे वीडियो कंप्लीट करते हैं मैच के रिगार्डिंग। देखिए ये जो विनिंग आप देख रहे हो ना, ये लीग 11 एप्लीकेशन की है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बहुत ही शानदार ऐप है, बहुत ही मस्त ऐप है। चलो मैं आपको एक अभी जो मैच फिनिश हुआ है ना उसकी भी विनिंग दिखाता हूँ, ठीक है। अभी जस्ट फिनिश हुआ है चेन्नई का और क्या नाम है अपना दिल्ली का मैच, ठीक है। तो चेन्नई और दिल्ली का मैं जो मैच चलो दिखाई देता मैं आपको फिनिश में, ठीक है। यहाँ पे आपको ये मैच भी दिख जाएगा। देखिए आपको मेरी टीम और मेरे पॉइंट्स का ध्यान रखना है कि मेरे कितने पॉइंट हुई है। देखिए यहाँ पे आप देखोगे मेरी टीम, पहले एक बार मेरी टीम देख लो आप, ठीक है। ये मेरी वही टीम है जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे दी थी, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूँ मेरे कॉन्टेस्ट वगैरह की, देखिए बहुत सारे कॉन्टेस्ट मैंने ज्वाइन किए थे, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हर contest, most of the contest में जीता हूँ, मोस्ट ऑफ द कॉन्टेस्ट में मेरी आपको वन ही दिखेगी। तो ये उसी ऐप पे लीग 11 पे, तो जिसने डाउनलोड नहीं किया है ना वो डाउनलोड कर लेना, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो स्मॉल लीग खेलते हैं, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा ऐप है, ठीक है। चलो बात करते हैं इस मैच की मेन मेन चीज़ों के बारे में। अब देखिए मेन मेन चीज़ों के बारे में आपको सिर्फ उन चीज़ों पे ध्यान रखना है जो हाईलाइटेड है, क्योंकि देखिए इस मैच में जब आप टीम बनाओगे ना तो ऐसा नहीं होगा कि आपकी टीम के 11 प्लेयर अलग होंगे और ओपोनेंट की टीम के 11 प्लेयर अलग होंगे। मैक्सिमम प्लेयर आपके और जो आपका ओपोनेंट आएगा, चाहे आप 2 मेंबर खेलो, चाहे आप 3 मेंबर खेलो, चाहे आप 4 मेंबर खेलो, कुछ भी खेलो, मोस्ट ऑफ द यूजर्स के ओपोनेंट की टीम में आठ से नौ प्लेयर लगभग फिक्स रहने वाले, सेम वही रहेंगे। ये जो मैच होगा ये कैप्टन वाइस कैप्टन प्लस में दो डिफरेंट प्लेयरों पर रहने वाला है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। तो पहले एक बार मैच की इंफॉर्मेशन को देख लेते हैं कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, वेन्यू पे आ, किसका कैसा रिकॉर्ड है। ये जो वेन्यू है ना ये रहने वाला है मुंबई का होम ग्राउंड वानखेड़े पे मैच होगा, ध्यान रखना। तो मुंबई की टीम के जो विनिंग के चांसेस है वो थोड़े ज़्यादा है राजस्थान के कंपेरिजन में, ठीक है। बाकी देखिए साढ़े सात बजे मैच स्टार्ट होगा, कल एक ही मैच है। सूर्य कुमार यादव देखिए अभी ये न्यूज़ देखी थी मैंने कि फिट तो है लेकिन वो Surya Kumar Yadav is still unavailable, fit नहीं है, सॉरी सूर्य कुमार यादव अभी भी आ, मतलब अनअवेलेबल है, यानी कि वो इस मैच में भी नहीं खेलेंगे। और यहाँ से राजस्थान की तरफ से कोई भी अपडेट नहीं है, मतलब कोई अपडेट होगी भी क्या, राजस्थान दोनों टीम दोनों जो मैचेस इनके हुए हैं वो जीत के आ रही है, मुंबई तो हार के आ रही है, तो हो सकता है मुंबई चेंज भी कर ले। राजस्थान की टीम में कोई चांस नहीं बनता है कि वो चेंज करे इनकेस अगर कोई प्लेयर इंजर्ड ना हो जाए, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। देखिए वानखेड़े पे मैच होगा। वानखेड़े का सिद्धांत मैं आपको बता देता हूं, ये ऐसा है जहां बैटिंग बहुत ही अच्छी होती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी, ठीक है। तो आपको जो टीम बनानी है ना वो ऐसी बनानी है। देखिए यहाँ के मैं आपको स्कोर कार्ड बताता हूँ, यहाँ के पिछले कुछ मैचेस का स्कोर कार्ड देखो, इस मैच में 200, इस मैच में 218, 199, 200। तो ये चीज़ तो आपको क्लियर समझ में आ रही है कि बहुत अच्छी बैटिंग होगी। तो जो टीम बना रहे हो उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन उन प्लेयर्स को बनाना जो एक तो सबसे पहले वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड रखते हो, दूसरी चीज़ ये जो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हो, जो टॉप, जैसे अभी आप हार्दिक को कैप्टन बनाने की सोच रहे हो, ये बहुत गलत सीन है, ठीक है, क्योंकि बैटिंग करने वाली जो टीम, मतलब जो भी बैट्समैन होते हैं, हो सकता है हार्दिक तीन विकेट ले जाए, मुंबई का टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो जाए, उसकी बैटिंग आके वो ड्रीम टीम का ही कैप्टन आ जाए, लेकिन बेवकूफ़ी के अलावा कुछ नहीं है, वहां आपका कोई लॉजिक काम नहीं करेगा। यहाँ पे पिछले चार मैचेस में आप देखोगे बहुत अच्छी बैटिंग हुई है। अब आप भी यही सोचोगे यार अच्छी बैटिंग ही होगी। अब अगर ये टीमें दोनों नब्बे रन पे ऑल आउट हो जाए तो कोई इसका कुछ बिगाड़ सकता है? कुछ नहीं। आपको लॉजिकल वे में अगर आप देखोगे तो बैटिंग विकेट के हिसाब से टीम बनानी है और उसका रीजन आपके स्क्रीन के बिल्कुल सामने है, ठीक है। यहाँ पे टोटल तीस मैचेस खेले गए जिसमें सोलह मैच जीती है मुंबई की टीम और तेरह मैच जीती है राजस्थान की टीम। और इस वेन्यू पे ये एट टू एट का रिकॉर्ड है और इस वेन्यू की बात करता हूँ यानी कि वानखेड़े के अंदर आठ मैच हुए हैं जिसमें पांच मैच एमआई की टीम जीती है और आरआर की टीम तीन मैच जीती। मुझे उम्मीद है राजस्थान की टीम जीत जाएगी, बाकी देखते हैं। सबसे ज़्यादा स्कोर इस वेन्यू पे, सॉरी फर्स्ट एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है वो 169 है, ध्यान रखना। और सबसे ज़्यादा जो स्कोर इस वेन्यू पे मतलब बना है वो बेंगलोर ने बनाया था 235 रन। और सबसे कम स्कोर जो इस वेन्यू पे हुआ है वो सड़सठ रन पे ऑल आउट भी हो गई थी टीम, ठीक है, कोलकाता की। तो ये वाले मैचेस भी देखने को मिल सकते हैं आपको, लेकिन इनके चांसेस बहुत कम है, ठीक है। सबसे ज़्यादा यहाँ पे स्कोर होता है 170 से एक सौ नवासी के बीच। यहाँ पे टोटल जो 111 मैचेस खेले गए, इकसठ पहले बॉलिंग करने वाली जीती और बैटिंग करने वाली 50। ये ज़्यादा काम की चीज़ें हैं नहीं, मैं तो इन पे ध्यान भी नहीं देता हूँ। मैं तो इन चीज़ों पे ध्यान देता हूँ कि मेरा ओपोनेंट क्या लेके आ रहा है, मुझे क्या करना है, वही इंपॉर्टेंट होता है भाई। चाहे ग्राउंड पे कुछ भी हो, जब हम जीत रहे हैं उससे बड़ी चीज़ मुझे तो लगता नहीं है कुछ होगी। ये सिर्फ इसलिए दिखाता हूँ क्योंकि ये चीज़ें हैं ना, कई बार जो ग्रैंड लीग खेलते हैं ना उनके लिए बहुत काम की होती है। अच्छा, ग्रैंड लीग से याद आया, कल मेरी ग्रैंड लीग भी मिस हुई थी, कल नहीं परसों भी मिस हुई थी। परसों तो रैंक वन पे ही था मैं। परसों अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए हो तो आपको मालूम होगा, मैंने वीडियो प्रूफ भी देखा भिजाया था आपको, स्क्रीनशॉट भी भिजाया था, और जो मुझे फॉलो करते हैं उन लोगों को मालूम भी होगा। बट मिस का मतलब है कि मैं जीता नहीं था। कोशिश करूंगा इस मैच में आ जाए ग्रैंड लीग। देखिए रोहित शर्मा आपको ईशान किशन के साथ ओपन करते हुए नजर आएंगे। नमन धीर बहुत ही अच्छे प्लेयर है, काल्मनेस बहुत ही शानदार, मतलब ऐसा प्लेयर आपको देखने को मिलेगा ये जो विकेट तो फेंकेगा नहीं और आराम से खेलेगा, बहुत ही अच्छा प्लेयर है, बस इसका सिलेक्शन रेट बहुत ही कम है। उसके बाद तिलक वर्मा है, टीम डेविड है, हार्दिक पांड्या है, कोटजी है, फिर आएंगे शम्स मुलानी, बुमराह, पीयूष चावला और यहाँ पे दिलशान मधुशंका। इस मैच में आप लोगों को अब देखिए मफाका जो है ना वो नहीं खेलते दिखेंगे, मधुशंका के चांस बहुत ज़्यादा हाई है। मफाका की वजह से ही सबसे ज़्यादा स्कोर हुआ था। एंड ये क्या नाम है, हैदराबाद के अगेंस्ट मैच हुआ था ना मुंबई का, तो कितना बुरा हराया था हैदराबाद ने मुंबई को। तो मोस्ट लाइकली दिलशान मधुशंका आपको मुंबई की टीम के अंदर खेलते हुए नजर आएंगे। बाकी उसके अलावा बात करते हैं बेंच की, तो बेंच के अंदर इनके बहुत सारे प्लेयर्स हैं, जिसमें सिंपल सा सीन है, जब ये टीम पहले बैटिंग करेगी तो उस केस में आपको या तो डिवाल्ड ब्रेविस या फिर रोमारियो शेफर्ड, ये इन दोनों से कोई दिखेगा प्लेइंग इलेवन में, और जब बॉलिंग करेगी तो ये इंपैक्ट में दिखेंगे। देखिए आपको एक चीज़ बता दूं, ये जो इनकी प्लेइंग इलेवन है, इनके जो मेन बॉलर है ना वो उन पर आपको थोड़ा ध्यान लगाना है। मेन बॉलर में देखिए एक तो जसप्रीत बुमराह है, ठीक है, कोटजी है और हार्दिक पांड्या मन मर्जी का मेन बॉलर मेन बॉलर है ही। तीन तो ये है जिनके ओवर के कटने के चांस बहुत ही कम है। चौथा आपका रहने वाला है मधुशंका और पांचवा आपका पीयूष चावला और छठे नंबर पे आने वाला है शम्स मुलानी। ग्रैंड लीग जो लोग खेलते हैं वो इनको जरूर ट्राई करना क्योंकि इनका सिलेक्शन रेट बहुत ही कम है। और बाकी यहाँ से एक और चीज़ ध्यान देनी, ये तो पाँच छः जो मेन बॉलर वो हो ही गए, इनके लेफ्टी राइटी का भी ध्यान देना। लेफ्टी में एक तो आएगा ईशान किशन, एक आएगा तिलक वर्मा, बस दो ही है इनके पास, दो लेफ्ट हैंडर, एक शम्स मुलानी जो नीचे बहुत आपको कोई दिक्कत आएगी नहीं। तो दो ही लेफ्टी, यानी कि अश्विन का रोल अब उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा, क्योंकि देखिए एक तो ये बैटिंग विकेट है, एक बार बॉलिंग विकेट होता तो अश्विन बहुत काम का प्लेयर होता, लेकिन अब नहीं है। बस अश्विन पता है कब इंपॉर्टेंट बन सकता है, जब आरआर का टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो गया हो और आरआर ने जिस तरीके से पिछले मैच में अश्विन को भेजा था जल्दी बैटिंग करने के लिए, वैसी सिचुएशन होती है ना, तब अश्विन काम का होगा, वरना अश्विन का काम आज के इस मैच में आप छोड़ सकते हो, कोई ज़्यादा आपको डिफिकल्टी नहीं आएगी।
पावर प्ले में देखिए मफाका तो नहीं खेलेगा, मधुशंका, हार्दिक और बुमराह आएंगे। डेथ ओवर्स में भी मधुशंका आपको दिखेगा, ये मफाका तो हटा देना, कोटजी और बुमराह के साथ आएंगे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ से प्लेयरों का रिकॉर्ड, किसका कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट राजस्थान रॉयल्स, अगेंस्ट इस आ, क्या नाम है, अगेंस्ट तो हो ही गया हेड ये इस वेन्यू पे, यानी कि जब वानखेड़े में मैचेस होते हैं तो मुंबई के प्लेयरों में किसने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए सबसे पहले नाम आएगा रोहित शर्मा का, जो बहुत सारे लोगों का कैप्टन है इस मैच के अंदर, बहुत ज़्यादा लोगों का कैप्टन इस मैच में रोहित शर्मा ही है। लेकिन आपको एक चीज़ नोट करनी है, रोहित शर्मा इस राजस्थान की टीम के अगेंस्ट बिल्कुल फ्लॉप रहे हैं, बिल्कुल फ्लॉप। आप देखोगे एक फिफ्टी तक देखने को नहीं मिलेगी, पिछले पांच मैच में बिल्कुल फ्लॉप रहे हैं। तो अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, और जो कि लॉजिकल रिस्क है, तो कैप्टन नहीं बना के एज ए नॉर्मल प्लेयर ले लेना, या मैक्सिमम, क्योंकि ओपोनेंट का तो कैप्टन हो गई है, आप वीसी कर सकते हो। कैप्टनसी के लिए एक बेहतरीन प्लेयर दिखाऊंगा, मजा ही आ जाएगा आपको। उसके बाद आएंगे इनके साथ ओपन करने ईशान किशन, जिनका रिकॉर्ड भी शानदार है और जिनके बारे में बात नहीं करना ही अच्छा है, टीम में हंड्रेड परसेंट लेना है। नमन धीर की बात करें, बहुत अच्छा प्लेयर है, लेकिन तीनों जगह इनका पहला मैच होगा। फिर आएंगे तिलक वर्मा। वर्मा की फॉर्म जो अभी है ना वो बहुत ही शानदार है, और उसी के साथ इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है, उसी के साथ ये वेन्यू पे भी मतलब जो है वो अच्छी खासी बैटिंग होती है। तो टीम में ये चारों प्लेयर आएंगे। नमन धीर तो चलो फिर एक बार भी हटा सकते हो आप, लेकिन ये तीन को तो आप लेना ही लेना, ईशान को, रोहित को और वहीं पे तिलक को। डेविड की बात करें तो जब टीम पहले बैटिंग करे तो आप ले सकते हो, मैं तो तभी सजेस्ट करूंगा। बॉलिंग करे तो आप आराम से ड्रॉप कर देना, क्योंकि मान लो राजस्थान ने ज़्यादा स्कोर नहीं किया तो इनकी बैटिंग ही नहीं आएगी। फर्स्ट बैटिंग पे तो ये कि अगर इनको दस बारह बॉल भी खेलने को मिलेगी तो कुछ ये आपको पता है छक्कों से बात करेंगे, चार पांच छक्के भी लगाए आराम से खुद के पॉइंट दे देगा। ये सेम शिवम दुबे वाला काम करेगा, हिटिंग वाला काम। तो ये फर्स्ट बैटिंग पे ज़्यादा अच्छा है comparison to second batting. Hardik Pandya देखिए मनमर्जी कर रहा है, आपको पता है, प्लेयर बहुत अच्छा है, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। टीम में तो हंड्रेड परसेंट लेना है, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने से पहले मैं ये बता दूं आपको कि बैटिंग बहुत नीचे करेगा, और बॉलिंग में भी आप देखोगे ना तो लगभग डेथ में तो ये आ नहीं रहा है, पावर प्ले में कर लेगा दो तीन ओवर और मिडल में आ जाएगा। बाकी इनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, आप देखोगे वर्सेस में जो इनका रिकॉर्ड है ना उनसे बढ़िया किसी का भी रिकॉर्ड नहीं है। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ इस वेन्यू की, वो भी शानदार रिकॉर्ड है, और वर्सेस वेन्यू यानी इसी वेन्यू पे राजस्थान के अगेंस्ट उसमें भी इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। टीम के अंदर लेने वाले प्लेयर एक दो तीन चार, हर कंडीशन में लेना है, चाहे बैटिंग आए चाहे बॉलिंग आए। उसके बाद बाकी प्लेयरों में कोटजी है, फर्स्ट बॉलिंग पे ही लेना है, बहुत अच्छा प्लेयर होगा। मुलानी को मैं स्मॉल लीग में तो बिल्कुल भी नहीं लूंगा, ग्रैंड लीग वगैरह में आप ट्राई कर सकते हो। बुमराह भी इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा दोनों कंडीशंस में। पीयूष चावला की बात करता हूँ, सिर्फ और सिर्फ आपको टीम की पहली बैटिंग पे लेना है। पीयूष चावला को सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट जब बैटिंग करे मुंबई की तो ही लेना है, वरना आप आराम से छोड़ सकते हो। मफाका तो यहाँ पे खेलेगा नहीं, तो दिलशान मधुशंका आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से हम बात करते हैं प्लेयरों की, जो मतलब बेंच के प्लेयर है उनकी। देखिए ये मैं आपको बता चुका हूँ, एक तो आप इस चीज़ को हटा के यहाँ पे मधुशंका को ऐड कर लेना, ठीक है, इतनी सी चीज़ें होती रहती है। तो मधुशंका की मैं बात करता हूँ, रिसेंट फॉर्म हालांकि उतनी इसकी खास चल नहीं रही है, लेकिन बहुत अच्छा प्लेयर है ये, बहुत ही अच्छा प्लेयर है और ऐसा प्लेयर है जो मफाका से तो काफ़ी शानदार है। तो अगर आप एमआई की फेवर में टीम बना रहे हो आप आराम से ले सकते हो। बाकी उसके अलावा और प्लेयर में अगर आप देखोगे तो तुषारा भी इनके पास अवेलेबल है, हो सकता है मधुशंका की जगह ये तुषारा को भी खिला ले। उसके अलावा आप देखोगे गोपाल वगैरह, या ये लोग ये भी कर सकते हैं, शम्स मुलानी ने अभी तक कुछ काम किया नहीं है तो गोपाल का भी भाई मौका तो बनता है खेलने का, लेकिन देखते हैं कि खिलाएंगे कि नहीं खिलाएंगे। प्लेयर इनके पास बहुत अच्छे अच्छे हैं, आप देखोगे आकाश मधवाल है, पिछले सीजन में शानदार परफॉर्मेंस रहा था, लेकिन मौका दे भी तो किसकी जगह दे, इनके पास पहले काफ़ी अच्छे बॉलर्स अवेलेबल हैं और भी प्लेयर अवेलेबल है जिनके चांस बहुत ही कम है खेलने के, ठीक है। सबका रिकॉर्ड मैं आपको दिखा रहा हूँ ताकि आप कोई भी प्लेयर खेले तो डिफिकल्टी ना फेस करनी पड़े कि यार इसका रिकॉर्ड कहाँ है। पिछले मैच में इस टीम की तरफ से अगर आप देखो कि सबसे ज़्यादा स्कोर तिलक वर्मा ने किया। बॉलिंग में तो भाई बहुत बुरी पिटाई हुई थी, हेनरी क्लासन और मार्करम, अभिषेक शर्मा सब ने धोया था इनको। बाकी बॉलिंग में आप देखोगे ना तो बुमराह सबसे बेस्ट रहे थे और हार्दिक पांड्या की कैप्टनसी धवन से भी बेकार रही थी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सेकेंड लास्ट मैच की। ये वाला मैच भी ये लोग हार के आ रहे, गुजरात से आ रहे थे, हालांकि ये बहुत क्लोज मैच हुआ था। यहाँ पे ब्रेविस 46 और बॉलिंग की बात करें बुमराह 3 और कोटजी 2 और एक लिया था चावला ने, बाकी विकेट लेस रहे थे। सेकंड टीम हमारी राजस्थान रॉयल्स की, उम्मीद करता हूँ राजस्थान रॉयल्स एक बार फिर से जीत जाए। दो मैच तो पहले जीत गई है ना, एक और जीत जाएगी तो कंटिन्यू 3 की स्ट्रीक हो जाएगी और फर्स्ट पोजीशन पे हम लोग बने रहेंगे। तो गाइज यहाँ से बहुत ही कम चांस है कि कोई चेंज होगा और करना भी नहीं चाहिए। देखिए जायसवाल बटलर के साथ open, Samson 1 down, Riyan Parag second down, चारों प्लेयरों को हर कंडीशन में लेना है। हेटमायर को फर्स्ट बैटिंग में, जैसे वहां पे टीम डेविड है। ध्रुव जुरेल को स्मॉल लीग में काम का कोई प्लेयर है नहीं, मिनी जेल वगैरह में ट्राई करना। अश्विन देखिए सिर्फ पता है कब इंपॉर्टेंट होगा, जब जैसे पिछले मैच में इनका टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो गया था, अब अश्विन को ये आराम से ऊपर भेज देंगे तो वो बैटिंग से भी पॉइंट देगा, बॉलिंग से भी। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स नहीं होता है तो फिर अश्विन उतना काम का प्लेयर नहीं रहेगा, क्योंकि ये मतलब स्लो विकेट तो है नहीं, ठीक है, बैटिंग विकेट है ये। या ये तब भी हो सकता है जब प्रेशर आ जाए मुंबई की टीम पे और फिर वो बंडल्स में विकेट फेंके, वहां पे फिर भी आपके लिए अश्विन काम आ सकता है, वरना नॉर्मली देखा जाए ज़्यादा काम का प्लेयर नहीं रहेगा। बोल्ट की बात करें, बहुत अच्छा प्लेयर है, विकेट टेकर बॉलर है, फर्स्ट बॉलिंग पे तो बहुत ही शानदार प्लेयर है। बोल्ट की बात करें, दोनों ये चहल की दोनों कंडीशंस में इंपॉर्टेंट है, स्पेशली ये भी फर्स्ट बॉलिंग पे कम और सेकंड बॉलिंग पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। संदीप शर्मा, ओवेश खान दोनों सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट बॉलिंग पे, अगर पहले बॉलिंग आए तो ले लेना और बैटिंग आए आराम से छोड़ देना, आपको ज़्यादा डिफिकल्टी फेस नहीं करनी पड़ेगी।
और बाकी इनके बेंच के प्लेयर्स हैं। सिंपल सा सीन है, पहले अगर मान लो वही बात है जैसे अश्विन वाला सीन हुआ, जल्दी बैटिंग में जैसे ही राजस्थान बैटिंग करने आई, टॉप ऑर्डर खत्म हुआ, जल्दी जल्दी आउट हो गए, तो पोवेल को ये लोग इंपैक्ट में ले आएंगे, और नहीं होते हैं तो फिर नांद्रे बर्गर इंपैक्ट के अंदर आने वाला है। पावर प्ले में ओवेश, नांद्रे बर्गर और ट्रेंट बोल्ट आएगा, और डेथ में संदीप, नांद्रे बर्गर और ओवेश खान। ओवेश खान ने पिछले मैच में बहुत अच्छी बॉलिंग की थी और उसी की वजह से राजस्थान रॉयल्स की टीम विन भी की थी, ठीक है। और संजू सैमसन की कैप्टनसी की भाई तारीफ करनी पड़ेगी, बहुत ही अच्छी तरीके से प्लेयर्स को यूटिलाइज कर रहा है। जब जल्दी विकेट जा रहे हैं तो अश्विन का आना, और जब रन रोकने हो, जैसे स्टब्स देख रहे थे ना कितनी अच्छी बैटिंग कर रहा था, तो एक एक्सपीरियंस प्लेयर को ओवेश ने वैसा काम किया भी और प्रूव किया कि क्यों उसको चुना गया है, ठीक है। तो राजस्थान पिछले मैच में जीती। ओवेश सिर्फ और सिर्फ मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ, ओवेश कोई ज़्यादा खास प्लेयर है नहीं और इनका सिलेक्शन भी देखोगे तो उतना है नहीं, लेकिन अगर पहले बॉलिंग आती है ना तो ये विकेट निकाल लेगा और डेथ में फिर ये उस केस में इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान रख के चलना, ठीक है। बात करते हैं इनके भी प्लेयरों के डेटा की, किसका रिकॉर्ड कैसा है। तो बात करेंगे सबसे पहले जायसवाल की। तो जायसवाल का रिकॉर्ड आप देखोगे ना तो पिछले मैच में इसी वेन्यू पे इसी टीम के अगेंस्ट 124 रन का स्कोर किया हुआ है। तो कैप्टनसी के लिए अगर मैं बात करूँ ना, ये सेकंड चॉइस है, फर्स्ट तो फिर भी नहीं है, ये सेकंड चॉइस है, फर्स्ट चॉइस देखना। बात करते हैं जोस बटलर की, इनसे बढ़िया रिकॉर्ड आप न तो मुंबई के प्लेयरों का देखोगे और ना ही आप राजस्थान के किसी प्लेयर का देखोगे। तो कैप्टनसी के लिए अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, रिस्क भी इसलिए क्योंकि कैप्टन में है ना ज़्यादातर सिलेक्शन जायसवाल और रोहित शर्मा का है, तो उनके ओवर आप इनको कैप्टन बना सकते हो। बहुत अच्छा प्लेयर है, मुंबई के against most of the time ये परफॉर्मेंस करता ही है। बाकी उसके अलावा अगर इसी वेन्यू की बात करें, मतलब इसी वेन्यू पे मुंबई के अगेंस्ट, तो 90 और 89, दो 94 और 89 की दो बड़ी इनिंग भी है। उसके बाद आएंगे संजू सैमसन, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर और फॉर्म भी काफ़ी अच्छी चल रही है। टीम में देखिए इनको भी लेना है, जिनको लेना है उनके बारे में मैं ज़्यादा बात करूंगा ही नहीं। रियान पराग अभी जिस तरीके से फॉर्म में है, फॉर्म की वजह से मैं लूंगा, वरना इनको मैं नहीं लेता। बहुत अच्छा अभी खेल रहा है, पिछले मैच में तो ये नहीं खेलता तो राजस्थान हार ही जाती, तो काफ़ी अच्छी फॉर्म है, टीम में ले लेना। हेटमायर अपना ट्रम्प कार्ड प्लेयर है, ध्यान रख के चलना, हेटमायर अपना ट्रम्प कार्ड प्लेयर है अगर राजस्थान की टीम ने पहले बैटिंग की तो, और अगर बॉलिंग की तो नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। पहले बैटिंग की तो शिमरोन हेटमायर अपना ट्रम्प कार्ड, और बॉलिंग की तो ओवेश खान हमारा ट्रम्प कार्ड। उसके बाद ध्रुव जुरेल है, जो मिनी जेल में आप ट्राई करना, स्मॉल लीग का कोई काम का प्लेयर ये नहीं रहेगा। अश्विन की बात की जाए, मैं आपको बता ही चुका हूं कि अश्विन देखिए या तो बंडल्स में विकेट लेगा या बिल्कुल खत्म कहानी है इसकी, ठीक है। बस इंपॉर्टेंट तभी है जब टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो, फिर वहां बैटिंग से भी पॉइंट मिले, या दूसरी चीज़ ये कि राजस्थान बहुत ज़्यादा स्कोर कर दे और मुंबई के प्लेयर चेंज करने के चक्कर में तेजी के साथ तो खेलना ही पड़ेगा, वहां विकेट फेंक दे, वहां भी इंपॉर्टेंट है। बाकी इनका रिकॉर्ड आप देखोगे एमआई के अगेंस्ट तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से इन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है। और बाकी वेन्यू पे आप देखोगे तो वेन्यू पे भी ज़्यादा उतना कुछ खास नहीं है, ठीक ठाक है, वर्सेस वेन्यू पे भी ठीक ठाक ही है। उसके बाद बोल्ट है, सबसे बेहतरीन बॉलर। लेकिन सर मैं आपको क्लियरली बता दूं, ये मुझे सबसे बेस्ट पता है कब लगता है, जब पहली बॉलिंग होती है। पहली बॉलिंग पे ये most of the time wicket लेता है, सेकंड इनिंग में उतना खास प्लेयर नहीं रहता है ज़्यादातर। चहल की बात की जाए, चहल बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर, और एमआई के अगेंस्ट आप देखोगे तो इन्होंने विकेट भी लिए हुए, पाँच मैच में छः विकेट है। और इसी वेन्यू की बात की जाए तो एक कई मैचेस में बिल्कुल ख़राब बॉलिंग और कई मैच में बहुत ही शानदार बॉलिंग, चार विकेट तीन विकेट भी है तो जीरो जीरो विकेट भी है। और वर्सेस वेन्यू की बात करें वहाँ भी ठीक ठाक है। संदीप शर्मा सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट बॉलिंग, मैं सीधा सा बोलूँगा फर्स्ट बॉलिंग पे लेना, फर्स्ट बैटिंग पे आप आराम से छोड़ सकते हो। अब मैंने जो ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताया था ओवेश खान, देखिए ट्रम्प कार्ड उनको कहा जाता है जिनका सिलेक्शन रेट कम होता है और जो कि अकॉर्डिंग टू कंडीशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, आप वर्सेस में रिकॉर्ड आप देखो, किसी भी बॉलर को देख लो, चहल को देख लो, बोल्ट को देख लो, ओवेश से बढ़िया रिकॉर्ड आपको नहीं मिलेगा। वर्सेस में भी देखोगे तो इनके देखोगे आठ विकेट है तीन ही मैच के अंदर, और वेन्यू पे देखोगे तो वेन्यू पे भी हर मैच में इन्होंने विकेट लिया है। तो इससे बढ़िया क्या मैं आपको डिफरेंशियल प्लेयर दूंगा, ध्यान रखना, लेकिन सिर्फ फर्स्ट बॉलिंग पे ध्यान देना, चाहे कितना भी अच्छा रिकॉर्ड क्यों ना हो, लेकिन पहली बॉलिंग पे लेना। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे बाकी के बेंच के प्लेयरों की, जिसमें नांद्रे बर्गर खेलेगा, जिन्होंने कभी मैच नहीं खेला इस वेन्यू पे, ना ही अगेंस्ट। पोवेल ने खेला हुआ है, लेकिन चांस थोड़े कम है पोवेल के, क्योंकि अगर कोलेप्स नहीं होता है तो चांस ही नहीं है, ठीक है। बात करते हैं पिछले मैच की, तो सबसे ज़्यादा स्कोर किया था पराग ने, और बॉलिंग की बात की जाए तो चहल ने दो विकेट लिए और नांद्रे बर्गर ने दो और एक ओवेश खान ने। बाकी के प्लेयर जो थे वो विकेटलेस रहे थे। नाउ गाइस, अब हम बात, ये तो हो गई मैच की लगभग पूरी डिटेल, ठीक है। अब मैं आपको मेरी टीम दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस वीडियो में ना आप सबके लिए फ्री गिव अवे है, और ये गिव अवे उन लोगों के लिए है जो कि चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो। अब आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले तो जो विनर्स आए थे ना कल के मैच में और परसों वाले मैच में, कल के पहले मैच में जीटी और एसआरएच में और परसों वाले मैच में, तो जो विनर आए थे उनको उनके लीग इलेवन ऐप के वॉलेट के अंदर सौ सौ रुपये विनिंग में मैंने ऐड करवा दिए हैं। तो वो अपने वॉलेट को जाके चेक कर लेना और डायरेक्टली वो पैसे अपने बैंक में विड्रॉ कर लेना, ठीक है। अब देखिए इस मैच में भी अगर आपको पैसे विन करने हैं गिव अवे के तौर पे, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो लीग इलेवन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। जिसने नहीं किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। जिसने डाउनलोड कर रखा है तो आप क्या करोगे, आपको एक कमेंट करना है। कमेंट जो आप कर रहे हो ना उसके अंदर आपके नंबर जरूर मेंशन करना। अगर आप नंबर मेंशन नहीं करते हो तो फिर आप एक देखिए, एक क्लियरली आपको बता दूं, नंबर मेंशन नहीं करोगे तो मुझे अमाउंट कैसे डालूंगा आप खुद ही बताओ। तो आप कमेंट करो, अच्छा सा कमेंट, और उसी कमेंट के अंदर अपने नंबर भी मेंशन कर देना, हिंदी के अंदर करना ताकि कमेंट भी डिलीट नहीं होगा, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, सौ लोगों के कमेंट को सेलेक्ट करूंगा और उन सौ लोगों के वॉलेट में लीग इलेवन एप्लीकेशन के सौ सौ रुपये विनिंग में डलवाऊंगा, जिनको आप आराम से अपने बैंक में विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है।
और ये मिलेगा सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को जिन्होंने league 11 IKM family refer code से साइन अप किया हुआ है, ध्यान रखना, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना। सिंपल सा काम है। देखिए फ़ोनपे वगैरह में क्या है, ट्रांजेक्शन की लिमिट इतनी होती नहीं है, वरना मैं फ़ोनपे से ही आपको अमाउंट दे देता हूँ। ये आप सबको मैं पहले ही वीडियो में बता चुका था। तो 100 लोगों को 100-100 रुपये मिलेंगे, आप बस सिर्फ कमेंट करके जाओ, आगे नंबर जरूर मेंशन कर देना, ठीक है। बाकी चैनल सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक किए तो यार बताने की नीड नहीं है, तो आपने कर भी दिया होगा। बाकी देखिए अब मैं बात करता हूँ कुछ प्लेयर बैटल की, जो बहुत ही काम के बैटल है और ऐसे बैटल है जो स्मॉल लीग में भी आपका फायदा कराएंगे और ग्रैंड लीग में भी। सबसे पहला बैटल आपको देखने को मिलेगा Jos Buttler versus Jasprit Bumrah का। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला कि बटलर सबसे बेस्ट कैप्टनसी का चॉइस है, लेकिन बटलर को परफॉर्मेंस करने के लिए पहले गुजरना पड़ेगा बुमराह की बॉलिंग से। अगर बुमराह की बॉलिंग से वो बच गया तो उस केस में रोकने वाला कोई नहीं है। लेकिन बुमराह ने आप देखोगे ना 4 बार आउट किया हुआ है 68 बॉल्स में जोस बटलर को, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो जो ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हैं वो बुमराह को आराम से ड्रॉप कर देना अगर बटलर को कैप्टन कर रहे तो, लेकिन ड्रॉप तभी करना जब टीम पहले एमआई बैटिंग कर रही है, ठीक है। अगर बॉलिंग कर रही है और आप बुमराह को ड्रॉप कर रहे हो और बटलर को कैप्टन भी बना रहे हो तो बटलर पावर प्ले में हो सकता है परफॉर्मेंस वो क्या नाम है विकेट ना, बुमराह विकेट ना ले, हो सकता है पावर प्ले में जो 2 ओवर करे वो विकेट ना ले, लेकिन डेथ में तो विकेट ले सकता है ना। तो सिर्फ बुमराह को ड्रॉप करने की कोशिश कर रहे हो तो फर्स्ट जब उनकी बैटिंग आए ना तब करना, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं जायसवाल और हार्दिक पांड्या की। तो जायसवाल को हार्दिक ने 7 बॉल में केवल 1 रन बनाने दिया और एक बार विकेट लिया हुआ है, इस चीज़ का आपकी आपको भी आपको ध्यान रखना है। संजू सैमसन को पीयूष चावला ने 2 बार आउट किया हुआ है, रोहित शर्मा को बोल्ट ने 4 बार। वहीं यहाँ पे देखिए ओपनर प्लेयर बोल्ट से परेशान होगा, वहां पे बुमराह से होगा, लेकिन बोल्ट से ज़्यादा होगा, ये कंफर्म पता है मुझे। उसके बाद Ishan Kishan versus Trent Boult, Trent Boult ने ईशान किशन को भी 3 बार आउट किया हुआ है। बहुत तगड़ी भाई मैच होने वाला है ये तो। हार्दिक को चहल ने 3 बार आउट किया हुआ है। सारे बैटल इतने तगड़े हैं ना ये कि आपको इनको यूटिलाइज करना ही है, चाहे आप स्मॉल लीग खेलो चाहे आप ग्रैंड लीग खेलो, ठीक है। चलो अब मैं आपको मेरी टीम दिखा देता हूँ जो मैं इस मैच के लिए स्मॉल लीग में यूज करने वाला हूँ। फिलहाल के लिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, देखिए जो लोग अभी भी ऐसे हैं जो टेलीग्राम से नहीं जुड़े ना, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है। फाइनल टीम तो वहीं आएगी, चाहे आप कितने भी घोड़े लगा लो, क्योंकि आपको भी पता है टीम बनती है टॉस के अकॉर्डिंग, पिच के अकॉर्डिंग, और फिर कई बार प्लेयर खेलते नहीं है, कई बार कई चीज़ें हो जाती है, तो उस केस में आपको यहाँ पे अपडेट देना बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे अभी वीडियो आप देख रहे हो, मैंने आपको एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर बता दिया, जो अभी तक वीडियो देख रहे थे उनको पता मेरा ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन है, है ना। लेकिन मान लो वो खेलता ही नहीं है तो उस केस में तो चेंजेस होंगे ना, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। कई बार होता है कि मैं कैप्टन वाइस कैप्टन में चेंजेस करता हूँ अकॉर्डिंग टू कंडीशन। जैसे मैंने कल का ही मैच ले लो, कैप्टन रचिन रविंद्रा को किया हुआ था, ठीक है, वीडियो के अंदर, लेकिन जब चेन्नई मुझे दिखी पहले बॉलिंग कर रही है तो पाथिराना मुझे पता था कि डेथ में तो आएगा, विकेट लेके जाएगा। सेम ओवेश खान वाला जो पार्ट अभी बताया था, तो मैंने उसको वीसी किया और वार्नर मेरा कैप्टन हो गया। पिच को देख के कि अच्छी खासी बैटिंग विकेट है। तो यही है कि भाई कंडीशन वाइज टीम बनती है, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। वीडियो भी है इंपॉर्टेंट, जहाँ इन्फॉर्मेशन सब चीज़ें आपको मिलती है, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट फिर टेलीग्राम ही रहने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। अगर आप भूल गए हो सब्सक्राइब करना फटाफट करो और वीडियो को भी लाइक करो। चलो टीम देख लेते हैं इस मैच की स्मॉल लीग की क्या रहने वाली है। देखिए मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, इन इस मैच में मेरा जो इन्वेस्टमेंट रहने वाला है वो कम रहेगा, ज़्यादा तो करना ही नहीं है। मैं पहले बोल के चल रहा हूँ, कहीं आप ऐसा कर दो बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर दो, क्योंकि ये जो मैच है ना स्मॉल लीग से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए अच्छा है। मैं भी कोशिश करूंगा कि ग्रैंड लीग की भी आपको वीडियो दूँ और टीम भी दूँ, ठीक है। दी भी थी मैंने कल वाले मैच में, काफ़ी अच्छी रैंक भी आई थी, तो इस मैच की कोशिश करूंगा क्योंकि अच्छा मैच है ग्रैंड लीग में। तो रिक्वेस्ट है इन्वेस्टमेंट कम करना, ठीक है। बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपिंग की, तीनों को पिक करना है, तीनों इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तीनों को लेना है। बैटिंग सेक्शन में जब आप जाओगे तिलक वर्मा, रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल, इन तीनों को ही आपको बैटिंग में लेना है। ये सबके पास आएंगे, ये जो छह प्लेयर आप देख रहे हो ना, और एक आपका ये बुमराह, ये सात के सात प्लेयर ऐसा हो नहीं सकता है कि आपका ओपोनेंट ड्रॉप कर दे। अगर वो ड्रॉप कर रहा है तो वो बेफालतू का रिस्क ले रहा है, हो सकता है वो कर भी दे ड्रॉप, लेकिन ये बेफालतू का रिस्क है, ठीक है। ये सात प्लेयर हमेशा आपके लिए बेस्ट परफॉर्मेंस दिखाएंगे। कुछ मैचेस ऐसे भी आएंगे जिसमें ये फ्लॉप भी रहेंगे, बट ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है। अब बचता क्या है, चार प्लेयरों का गेम है। चार प्लेयरों में भी आपको पता है सेवन फोर के अंदर एक ऑलराउंडर लेना ही पड़ेगा, तो उस ऑलराउंडर में भी लोग जो लेंगे ना वो रियान पराग को लेंगे। तो सेवन फोर वालों के लिए रियान पराग भी फिक्स है, हार्दिक पांड्या भी फिक्स है। अब बचते हैं बॉलिंग, बॉलिंग में भी अगर देखा जाए ना बोल्ट भी फिक्स है। अब एक प्लेयर बचा हुआ है तो यहाँ पे कोटजी भी फिक्स है। बिल्कुल ऐसी टीम है जहाँ कोई डिफरेंस प्लेयर है ही नहीं। बस एक ये हो सकता है कि जैसे टीम पहले बॉलिंग करेगी ना अपनी राजस्थान की, तो मेरा एक डिफरेंशियल प्लेयर है, चलो बता ही देता हूँ, ठीक है, ओवेश खान मेरा डिफरेंशियल प्लेयर रहेगा, ठीक है। राजस्थान की पहली बॉलिंग पे मेरी ये टीम है, और राजस्थान की पहली बैटिंग की अगर बात की जाए तो बस यहाँ से आपको ओवेश को हटा के कोटजी को ले लेना है। और कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, वो मेरे दोनों कंडीशन में सेम ही रहेंगे। तो मेरा इस मैच में कैप्टन में थोड़ा सा रिस्क लूंगा, और मेरा रिस्क इसलिए मैं लेने वाला हूँ क्योंकि मुझे भरोसा है इस मैच में मेरा कैप्टन रहने वाला है यशस्वी जायसवाल। और वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो वाइस कैप्टन में बनाने वाला हूँ इस मैच के अंदर क्या नाम है ये जोस बटलर को। बाकी ऑप्शंस में रोहित शर्मा, ईशान किशन, हार्दिक, रियान, संजू सैमसन, सब सब है आपके पास, जिनको आप चाहो उनको बना सकते हो। मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन वो है। बाकी जो भी चेंजेस होंगे टेलीग्राम पे इन्फॉर्म में कर दूंगा, लिंक मैंने दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इन्वेस्टमेंट कम करना क्योंकि ये बिल्कुल कॉमन टीम वाला मैच है और कॉमन टीम वाले मैच में आप कभी भी ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा सकते हो, ठीक है। बाकी आपका मन करे जहाँ चाहो जितना चाहो इन्वेस्ट करो, मेरा काम है आपको समझाना। तो ये चीज़ें मैंने बता दी, अब आपका काम है आपको सही तरीके से यूटिलाइज करना। तो फिलहाल ये वीडियो यहीं पे फिनिश में करता हूँ, लेकिन गिव अवे में पार्टिसिपेट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, ये तीन काम आपके भरोसे ये करके जाना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।